हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका decline of Mughal empire के पार्ट 2 में। ये हमारा सेकेंड पार्ट है decline of Mughal empire के ऊपर। इस वीडियो में हम देखेंगे मंसबदारी सिस्टम एंड जागीरदारी सिस्टम जो इंट्रोड्यूस कराया गया था मुगल एम्पायर्स के द्वारा। तो ये मंसबदारी और जागीरदारी सिस्टम किस तरीके से मुगल एम्पायर के विनाश का कारण बने थे, आज के वीडियो में हम वही देखने की कोशिश करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले हमें जानना होगा कि मनसबदार कौन होते थे एंड ये मंसबदारी सिस्टम था क्या। ये जो मंसबदारी सिस्टम था ये इंट्रोड्यूस करवाया गया था अकबर के द्वारा। किस लिए? ताकि वो अपने टेरिटरी पे अच्छा कंट्रोल रख सके। मनसब जो होता है वर्ड, उसका मतलब होता है रैंक एंड दारी का मतलब होता है टू होल्ड। तो इसलिए अगर हम इन दोनों को मिला दें तो बनता है मनसबदार। तो मनसबदार का मतलब होता है रैंक होल्डर। तो मुगल एम्पायर में जो लोग रैंक होल्डर थे, जिनको एक स्पेशल स्टेटस दिया गया था रैंक देके, तो वैसे जो लोग थे उन लोगों को ही मनसबदार कहते थे। एंड ये जो सिस्टम था जिसके तहत रैंक प्रोवाइड किया जाता था, उस सिस्टम को मंसबदारी सिस्टम कहा जाता था। अकबर जो है मंसबदारी सिस्टम इंट्रोड्यूस करता है एंड मंसबदारी सिस्टम को इंट्रोड्यूस करने के बाद वो दो नंबर देता है हर मनसबदार को। और ये जो नंबर थे ये कुछ सिग्निफाई करते थे। पहला नंबर कुछ सिग्निफाई करता था एंड दूसरा नंबर कुछ और सिग्निफाई करता था। तो जो पहला नंबर था उसको जात कहते थे, जात या जात। तो पहला नंबर जो था जात, वो डिनोट करता था रैंक, कि उस बंदे का रैंक कितना है। जितना बड़ा आगे का नंबर उतना बड़ा रैंक। एंड उसकी पोजीशन डिफाइन किया जाता था उस नंबर से कोर्ट में। मीन्स जो मुगल दरबार बैठेगी तो उसके अंदर कितना उसका वैल्यू है। जिस तरीके से आज के टाइम पे अगर हम देखें तो कैबिनेट मिनिस्टर्स हैं, उसके बाद मतलब यूनियन ऑफ मिनिस्टर्स हैं। यूनियन ऑफ मिनिस्टर्स के अंदर जो कैबिनेट मिनिस्टर हैं, कैबिनेट मिनिस्टर के अंदर भी जो किचन कैबिनेट में जो मिनिस्टर्स होते हैं उनकी वैल्यू ज़्यादा होती है। तो उसी तरीके से जो zat rank था उससे पता चलता था कि उस बंदे का रैंक कितना है एंड उसका क्या पोजीशन है मुगल कोर्ट में। और साथ ही zat rank जो था वो डिफाइन करता था कि इस बंदे की पर्सनल सैलरी कितनी रहेगी। एंड जो दूसरा नंबर था वो उसको कहा जाता था सवार। तो जो सवार था वो ये डिनोट करता था, ये डिफाइन करता था कि वो जो पर्टिकुलर बंदा है वो कितने सोल्जर्स रख सकता है एंड कितने घोड़े वो रख सकता है एंड कितने उसको रखने होंगे अगर उसका जात नंबर इतना है एंड सवार नंबर इतना है। तो ये हुआ सिग्निफिकेंस जात का और सवार का। बट यहाँ पे ध्यान देने वाली बात ये है कि जो आगे का नंबर जो रहता था, यानी जो जात नंबर रहता था, वो हमेशा बड़ा रहता था सवार नंबर से। कुछ ही रेयर कंडीशंस थे जिसके अंदर सवार जो था, sawar rank, वो ज़्यादा होता था zat rank से।
There were two ways to pay mansabdar. और ये जो मनसबदार रखे गए थे, मीन जिनको पोर्टफोलियो कुछ दिया गया था, उन लोगों को दो तरीके से पेमेंट दिया जाता था। एक कैश के द्वारा, जिसे नकदी सिस्टम कहते थे। This system was less preferred. जो मुगल एम्पायर थे वो कम प्रेफर करते थे कैश देना। उनकी जगह पे वो क्या करते थे, कैश ना दे के वो लोग जागीर दे देते थे। तो जागीर क्या था? Jagir were the land area given to the mansabdars to collect the revenue and to draw his salary and was responsible to maintain army for that particular jagir from that collected revenue. तो हमने क्या देखा कि पेमेंट देने के दो तरीके थे, या तो कैश में पेमेंट दे दो, जो मुगल एम्पायर जो थे कम फॉलो करते थे, मीन्स वो कैश में पेमेंट देना प्रेफर नहीं करते थे, उसकी जगह पे वो लोग जागीर दे देते थे। तो जागीर क्या था, वो एक एरिया था जो उस मनसबदार को दे दिया जाता था, और ये परमानेंटली उस मनसबदार को नहीं दिया जाएगा, ये कुछ सालों के लिए उस मनसबदार को दिया जाएगा एंड मनसबदार को बोला जाएगा कि यहाँ से जो रेवेन्यू कलेक्ट होगा उसका इतना हिस्सा तुम रखोगे एंड उसमें से कुछ हिस्सा जो है सरकारी खजाने में जमा करोगे। तो उस शर्त पे वो जो जागीर था, वो जो लैंड था, वो दिया जाता था मनसबदार को। Mansabdar was placed in that jagir on the hope that certain amount that was estimated, कुछ गारंटी नहीं थी, कुछ फिक्स नहीं था कि हाँ भाई ये जो जागीर दिया गया है यहाँ से इतने हज़ार रुपए ही जो है एज ए रेवेन्यू कलेक्शन होगा। This was not certain, इसलिए एस्टिमेट निकाला जाता था कि इस जागीर से इतना रेवेन्यू निकल सकता है। तो जिस तरीके का रैंक है, मीन्स zat rank जैसा है उस बंदे का, उस मनसबदार का, उसके हिसाब से एक अनुमान लगाया जाता था कि हाँ ये जो जागीर है यहाँ से इतना रेवेन्यू कलेक्ट हो सकता है एंड इसको इतना पेमेंट मिल सकता है। तो वो एस्टिमेट लगा के मनसबदार को वो जागीर जो है वो प्रोवाइड की जाती थी कुछ सालों के लिए। And he was supposed to collect and to be collected by him as revenue and that would be sufficient for his salary and for maintaining army. और वो जो जागीर दिया जाता था मनसबदार को, उसमें ये उम्मीद की जाती थी कि वहाँ से जो रेवेन्यू कलेक्ट होगा तो वो जो पैसे मिलेंगे वो पैसे इतने सफिशिएंट होंगे कि जो मनसबदार है वो अपना पर्सनल सैलरी उसमें से निकाल पाए एंड वो उतना पैसा निकाल पाए ताकि वो जो army है वो मेंटेन कर पाए, जो उसके सवार नंबर से डिनोट किया जाता था कि कितना army वो मेंटेन कर सकता था।
एंड साथ ही ये भी उम्मीद की जाती थी कि अगर उस एरिया में प्रोडक्शन अच्छा रहा, रेवेन्यू कलेक्शन अच्छा रहा, तो कुछ परसेंट जो है वो बोला जाता था कि सरकारी खजाने में जमा करना होगा मनसबदार को। तो इस तरीके से ये सिस्टम जो है वो चलता था। तो जो एस्टिमेट रेवेन्यू था उसे जमा कहा जाता था, मीन्स जो अनुमान लगाया जाता था किसी भी मनसबदार को वो जागीर देने से पहले एक अनुमान लगाया जाता था कि उस एरिया में कितना रेवेन्यू कलेक्शन हो सकता है। तो वो जो एस्टिमेटेड रेवेन्यू था उसको जमा कहते थे। एंड जमा को जब कैलकुलेट किया जाता था कॉपर कॉइन के रूप में, मीन्स जब कंपेयर करते थे उस एस्टिमेटेड रेवेन्यू को कॉपर कॉइन के टर्म में, तो उसको दम कहते थे। तो एक दम जो था वो 1/40 पार्ट होता था सिल्वर रुपी का। और जब दम के अंदर हमने रेवेन्यू को एस्टिमेट किया तो इसको जमा दमी नाम दिया गया। तो जमा दमी was the estimated revenue in terms of dams, यानी कॉपर कॉइन से कंपेयर करके वो जो रेवेन्यू का एस्टिमेट निकाला गया उसको जमा दमी कहते थे। एंड एक और वर्ड आता है हासिल। हासिल जो है वो एक्चुअल कलेक्टेड रेवेन्यू था। जो जमा था वो क्या था, एस्टिमेटेड, एक एस्टिमेट लगाया जाता था कि इतना रेवेन्यू कलेक्ट हो सकता है, बट जो एक्चुअल कलेक्शन होता था रेवेन्यू का उसको हासिल कहते थे, which was always less than the जमा in most of the cases. And most of the cases में क्या होता था कि जो हासिल था, मीन जो एक्चुअली कलेक्ट होता था रेवेन्यू, वो हमेशा कम रह जाता था जमा से। मीन जो एस्टिमेटेड रेवेन्यू था वो हमेशा ज़्यादा रहता था कलेक्टेड रेवेन्यू से। So due to less revenue collection, mansabdars used to maintain less army and horses. And यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं कि हासिल जो है, यानी जो एक्चुअल कलेक्टेड मनी है, रेवेन्यू है, वो कम हो जा रहा है। तो जब कम हो जा रहा है तो मनसबदार जो थे वो कम army रखने लगे एंड कम घोड़े रखने पड़े, क्योंकि जितना वो army रखेंगे, जितने घोड़े रखेंगे, उतना ही उनको खर्चा होगा। तो अपने खर्चे को, एक्सपेंडिचर को बचाने के लिए, मीन्स army के ऊपर एक्सपेंडिचर बचाने के लिए उन्होंने क्या किया कि कम army और कम घोड़े जो है अपने पास रखने लगे। In order to check this thing, Akbar used Dag and Chehra system. And Akbar के पास जब ये बात पता चली कि जो मनसबदार हैं वो लोग आपस में ही सैनिकों को एक्सचेंज कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल इस मनसबदार के यहाँ पे अगर चेकिंग चल रही है, अकबर ने अगर चेकिंग करवाई तो यहाँ पे वो जितने घोड़े थे वो गिनवा दिए गए एंड जितने सैनिक थे वो गिनवा दिए गए। बाद में फिर दूसरे मनसबदार के वहाँ पे चेकिंग हुई तो वहाँ पे जो घोड़े हैं वो गिनवा दिए गए एंड सैनिक जो हैं गिनवा दिए गए। बट यहाँ पे जब चेकिंग होनी होती थी तो इस मनसबदार की इस मनसबदार से अगर अच्छी बनती थी तो यहाँ से वो कुछ सैनिक और घोड़े मंगवा लेता था एंड वो दिखा देता था कि भाई हमने तो सही से army मेंटेन की है। एंड यहाँ पे जब चेकिंग हो रही है तो ये यहाँ वाला मनसबदार ने अगर कम army रखा है तो यहाँ वाला जो मनसबदार है वो अपने कुछ सैनिकों एंड घोड़ों को वहाँ पे भेज देगा। तो इस तरीके से क्या हो रहा था कि करप्शन होना स्टार्ट हो गया था। तो इस करप्शन को चेक करने के लिए, रोकने के लिए अकबर ने दाग एंड चेहरा सिस्टम जो है वो इम्प्लीमेंट कर दिया था। दाग एंड चेहरा सिस्टम पहली बार किसके द्वारा इंट्रोड्यूस करवाया गया था? तो अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा। दाग एंड चेहरा सिस्टम में होता क्या है, तो दाग जो है ब्रांडिंग करते हैं, मीन्स जो घोड़े रहते थे उनके ऊपर एक पर्टिकुलर निशान लगाते थे ताकि वो कहीं पे भी जाएं तो पता चल जाए कि हाँ ये इस एरिया का घोड़ा है। तो अगर इस मनसबदार ने अगर वो दाग लगा हुआ घोड़ा यहाँ पे अगर भेज भी दिया, फिर भी यहाँ पे जब काउंटिंग होगी तो पता चल जाएगा हाँ भाई यहाँ के तो जो स्टैम्प लगाया था वो दूसरा था, यहाँ का जो स्टैम्प था वो दूसरा था। तो इस तरीके से पता चल जाता था कि घोड़ों को ये एक्सचेंज किया गया है कि नहीं किया गया है। तो इस तरीके से दाग सिस्टम को यूज किया। एंड चेहरा सिस्टम क्या था, तो it was just like having identity card. जो सैनिक थे उन लोगों का हाइट, वेट, इस तरीके का मतलब जो फिजिकल फीचर्स हैं वो बनवाए गए थे ताकि आइडेंटिफाई किया जा सके कि ये सैनिक जो है किस एरिया का है एंड दूसरा जो सैनिक है वो किस एरिया का है। उसके बाद एक और रिफॉर्म जो है वो किया जाता है। Another reform system was introduced for this and that was known as दो अस्पा सी अस्पा। ये जो सिस्टम चल रहा था इसमें एक और चीज़ जो है रिफॉर्म के रूप में लाया जाता है एंड उसका नाम दिया जाता है दो अस्पा सी अस्पा। सो दो means two, aspa means horse. तो दो घोड़े तीन घोड़े, ये जो सिस्टम है रिफॉर्म है ये जहांगीर के द्वारा इंट्रोड्यूस किया जाता है। एंड इसके अंदर क्या बोला जाता है कि भाई हम जात जो रैंक है उसको तो डायरेक्टली प्रमोट नहीं कर सकते, क्योंकि zat rank को अगर हमने बढ़ा दिया किसी के लिए तो फिर ये हो सकता है कि डिस्प्यूट हो जाएगा और सवाल उठ जाएंगे कि आपने इसका zat rank कैसे बढ़ा दिया, क्योंकि zat rank बढ़ाने का मतलब है उसकी पर्सनल सैलरी भी बढ़ाना एंड उसका डेजिग्नेशन भी हाई हो जाना। फॉर एग्जांपल किसी को ग्रुप बी ऑफिसर से ग्रुप ए गैजेटेड ऑफिसर में ट्रांसफर मतलब प्रमोशन दे दिया तो लोग सवाल करेंगे कि किस बेसिस पे आपने दिया। तो उससे बचने के लिए एंड army ठीक से मेंटेन हो उसके लिए दो अस्पा सी अस्पा का जो रिफॉर्म सिस्टम है वो जहांगीर ने इंट्रोड्यूस करवाया। अंडर दो अस्पा सी अस्पा बोला गया कि zat rank उतनी रहेगी बट जो सवार जो sawar rank बढ़ सकता है। एंड अगर वो मनसबदार जो है दो अस्पा सी अस्पा अगर अपनाता है तो उसका जो सैलरी है जो sawar rank के हिसाब से मिलती है वो भी डबल हो जाएगी। मीन्स दो अस्पा मीन्स अगर वो दो घोड़ मतलब अपने घोड़ों की संख्या, सैनिकों की संख्या अगर डबल कर देता है तो army के ऊपर एक्सपेंडिचर के लिए जो पैसे मिलते हैं वो भी डबल हो जाएगा। तो ये जो रिफॉर्म सिस्टम है ये जहांगीर के द्वारा स्टार्ट किया गया था, दो अस्पा सी अस्पा। In normal condition if the number of soldiers are 1000 then number of horses were 2200। Normal condition में अगर 1000 सैनिक रखा है उस मनसबदार ने तो वहाँ पे 2200 घोड़े जो हैं रखने पड़ते थे। और ये किस लिए था? ये इसलिए था कि कुछ जो गैजेटेड टाइप के ऑफिसर होंगे, मीन्स जो मनसबदार ने जो सेना बना रखी है उसके अंदर एक लीडर होगा, फिर उससे लोअर रैंक वाले होंगे, फिर उससे लोअर रैंक वाले होंगे, तो जो हायर रैंक वाले रहते थे उनको जो है ज़्यादा घोड़े दिए जाते थे। जैसे आज के टाइम पे अगर हम देखें तो जो हायर ऑफिशियल हैं, हायर ऑफिशियल पर्सन जो है उसके पास 2 गाड़ी दी जाती है, 3 गाड़ी दी जाती है। क्यों? क्योंकि वो इम्पोर्टेंट है, उसका कहीं भी पहुंचना ज़रूरी है। तो एक गाड़ी अगर ख़राब हो गई तो दूसरी गाड़ी में वो बैठ के निकल सकता था। तो उस बेसिस पे जो है बोला गया था कि अगर 1000 सैनिक हैं तो 2200 घोड़े जो हैं उसको रखना पड़ेगा। Another reform was made in which a temporary increase in zat rank was given to some mansabdars. एक और रिफॉर्म किया गया था जिसके अंदर कुछ मनसबदारों को टेम्पररी इंक्रीज दिया जाता था zat rank में, मीन्स उनका जो जात नंबर था वो बढ़ा दिया जाता था, but that was temporary. And इस चीज़ को मशरूत कहते थे। मशरूत जो था वो एरिया जो है वो उस मनसबदार के कंट्रोल में कुछ टाइम के लिए दिया जाता था एंड इससे क्या होता था, उसका zat rank टेम्पररीली कुछ टाइम के लिए बढ़ा दिया जाता था। तो हम देखेंगे ये मशरूत के बारे में आगे। Jagir were transferred after every 3 to 4 years on an average. जो जागीर था वो हर 3 से 4 साल के बाद किसी और के हाथ में दिया जाता था। मीन्स एक मनसबदार ने इस जागीर पे 3 साल 4 साल तक रूल कर लिया तो उसका जो है ट्रांसफ़र कर दिया जाता था दूसरे जागीर में। जिस तरीके से आज के टाइम पे अगर हम देखें तो जो गवर्नमेंट वर्कर्स हैं, जो बेसिकली अगर हम मिलिट्री में देखें तो एक जगह पे रहने नहीं दिया जाता है, हर 2 से 3 साल 4 साल ऐसे होने के बाद फिर उस बंदे का ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। तो वही जो ट्रांसफ़र सिस्टम था वो अपनाया गया था इन लोगों के द्वारा। तो जो जागीर था वो ट्रांसफ़र कर दिया जाता था, मीन्स जागीर तो वहीं पे रहेगी, तो मनसबदार जो था यहाँ पे अगर रूल कर रहा था तो यहाँ पे उसने 3 साल तक रूल किए तो उस मनसबदार को अब दूसरे जगह पे जागीर मिल जाएगी। अब उस मनसबदार को इस जागीर के ऊपर देखभाल करना था। Towards the end of the Akbar's reign, Mansabdar had their followers consume Mansabdar and their followers consume nearly about 82% of the total annual budget of the empire. और जब अकबर का शासन लास्ट दौर में चल रहा था तब देखा गया कि जो मनसबदार हैं एंड मनसबदार के अंडर में जो लोग हैं उन लोगों के ऊपर 82% जो है वो एनुअल बजट खर्च हो जा रहा है मुगल एम्पायर का। Thus the salary of mansabdar was reduced. और इस तरीके से जब ये देखा गया कि 82% जो है जो रेवेन्यू कलेक्ट हो रहा है, जो बजट हम तैयार कर रहे हैं उसका 82% मनसबदार एंड उसके नीचे जो लोग हैं उनके ऊपर ही खर्चा हो जा रहा है, तो फिर हमारे सरकारी खजाने में क्या बचेगा। तो इसके बाद फिर क्या किया गया कि जो मनसबदार थे उनका सैलरी जो है रिड्यूस किया गया। एंड ये चीज़ भी देखी गई कि जो 5.6% जो मनसबदार थे उनके पास 70% वेल्थ था। सो बहुत सारे मनसबदार ऐसे थे जिनको वो एरिया मिल जाते थे जहाँ पे प्रोडक्शन उतना नहीं होता था। अगर प्रोडक्शन नहीं होता था वो तो वो लोग रेवेन्यू ठीक से कलेक्ट नहीं कर पाते थे। तो इन सब चीज़ों की वजह से क्या हो रहा था कि हर जो मनसबदार था वो चाहता था कि एक अच्छा एरिया उसको मिले ताकि वो अच्छा रेवेन्यू कलेक्ट कर पाए एंड पैसे वसूल पाए। बट जब ये चीज़ें नहीं हो रही थी तो आपस में ही मनसबदारों के बीच में ही लड़ाई होनी चालू हो गई, एक तरीके से कंपटीशन चालू हो गया। और जब ये कंपटीशन चालू हुआ अच्छे जागीर के लिए तो फिर सिस्टम जो है वो ख़राब होना शुरू हो जाता है, करप्शन वहाँ पे स्टार्ट हो जाता है। तो अब आता है जागीरदारी क्राइसिस। तो jagirdari refer to a division of the empire into number of a small area called jagirs, and the person responsible for maintenance of that financial system of that area was called jagirdar. So अगर कोई बड़ा एम्पायर है तो उसको कंट्रोल करने के लिए जो सिस्टम अपनाया गया था उसमें बोला गया कि ये जो एरिया है इसको जागीर कहा गया एंड ये इस एरिया का कंट्रोल जो है एक पर्सन को दिया गया। तो वो जो पर्सन इस एरिया को कंट्रोल कर रहा है उसको जागीरदार कहा गया। और ये जो एरिया दिया गया है जो किसी बड़े एम्पायर का पार्ट है, ये जो एरिया है उसको जागीर कहा गया है। तो जागीरदारी सिस्टम जो है इंट्रोड्यूस कराया गया था ताकि पूरे टेरिटरी को छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड करके वहाँ पे अच्छे से रूल और लॉ एंड ऑर्डर जो है मेंटेन करके रखा जा सके एंड फाइनेंशियली जो चीज़ें हैं वो भी स्टेबल रहें। His work was to collect revenue from his area as decided by the financial head of the state depending on the conditions of the area and hand over the collection to the central empire. और जो जागीरदार था उसका काम क्या था, तो उसका काम ये था कि उस एरिया से वो रेवेन्यू कलेक्ट करे जिस एरिया में उसको पोस्टिंग मिली है, मीन जो जागीर उसके हाथ में दिया गया है, कंट्रोल उसके, जिस जागीर का कंट्रोल उसके पास दिया गया है वो उस जागीर से रेवेन्यू कलेक्ट करे, मीन्स वहाँ पे जो प्रोडक्शन हुआ उससे जो रेवेन्यू बनता है वो कलेक्ट करे एंड सरकारी जो सेंट्रल डिपार्टमेंट में जो लोग हैं उनके पास जाके जमा करे, तब जाके उसको अपनी सैलरी मिलेगी एंड उसको उसने जो army जो मेंटेन करके रखी है वो भी मेंटेन कर सकता है। Then Babar जब इंडिया में उसने अपना राज्य स्थापित किया तो उसने इसी टाइप का एक सिस्टम स्टार्ट किया था, उसको वज सिस्टम कहते थे। तो वो वज जो था तो वो एक लैंड एरिया था जो किसी के कंट्रोल में दिया जाता था एंड जिसके कंट्रोल में दिया जाता था उसको वाजदार कहते थे एंड इस सिस्टम को वाजिदारी सिस्टम कहते थे। Babur distributed 1/3 of the conquered area to the new people और न्यू मास्टर। जब बाबर ने कब्जा किया यहाँ पे तो 3 में से एक जो हिस्सा था वो उसने नए जो मास्टर्स थे उन लोगों के कंट्रोल में दिया एंड जो नई जनता जो थी उनके हाथ में भी दिया। मीन्स हम कह सकते हैं कि कुछ जो इंडियन रूलर्स जो थे जिन्होंने एक्सेप्ट किया बाबर को एज किंग एंड उनके अंडर रहना पसंद किया, तब बाबर ने वो एरिया जो है उनके कंट्रोल में दे दिया, 1/3 एरिया उनके कंट्रोल में दे दिया। एंड जो जागीरदारी सिस्टम में हो रहा था वही जो चीज़ें थी वहाँ पे भी चल रही थी, बट कुछ डिफरेंस था। और बाबर के बाद जो है जागीरदारी सिस्टम इंट्रोड्यूस हो जाती है। एंड जागीरदारी सिस्टम अगर हम देखें तो दिल्ली सल्तनत जब स्टार्ट होती है उस समय के आसपास से स्टार्ट किया कर दिया जाता है, बट फुल फ्लेज में जो जागीरदारी सिस्टम है वो बाबर के बाद आता है। तो वजदारी सिस्टम में क्या था कि सेपरेशन नहीं था फाइनेंशियल एंड एग्जीक्यूटिव पावर्स का, बट जागीरदारी सिस्टम में सैलरी फिक्स नहीं थी क्योंकि बोल दिया गया कि ये एरिया आपके कंट्रोल में, यहाँ से जो प्रोडक्शन होगा उसके ऊपर जो रेवेन्यू कलेक्ट होगा उसी में से ही आपको अपनी जो सैलरी है वो निकालनी है एंड army को भी मेंटेन करना है। So salary was not fixed and separate किया गया था एग्जीक्यूटिव एंड फाइनेंशियल पावर्स को। So this was difference between Wajdari and Jagirdari system. तो यहाँ पे हर एक चीज़ को हमें एनालाइज करना पड़ेगा क्योंकि जागीरदारी सिस्टम में क्या आ गया कि सैलरी फिक्स नहीं हो रही है, तो सैलरी अगर फिक्स नहीं है तो ऑब्वियस सी बात है जो वीक एरिया में चले गए जागीरदार, जो वीक एरिया में पड़ गए वो क्या करेंगे, फिर कुछ ना कुछ करप्शन करेंगे। तो वो फिर क्या करने लगे, उन चीज़ों पर भी टैक्स लगाने लगे जो सेंट्रल गवर्नमेंट नहीं लगवाना चाहते थे। मीन्स मुगल एम्पायर ने जिन चीज़ों पर टैक्स नहीं रखा था तो जो जागीरदार उस एरिया में पड़ रहा था जहाँ से रेवेन्यू कलेक्शन कम था वहाँ पे उसने अनचाही चीज़ों पर भी टैक्स इंट्रोड्यूस करा दिया था। इसकी वजह से जो जनता थी, जो पीजेंट्स थे, वो भड़कना शुरू हो गए। एंड पीजेंट्स जब भड़कना स्टार्ट हुए तो हम देखेंगे कि उस समय से ही पीजेंट मूवमेंट जो है कहीं ना कहीं स्टार्ट होना मतलब स्टार्ट हो जाते, शुरुआत वहीं उधर से ही हो जाती है।
Then हम देखते हैं कितने टाइप के जागीर्स होते थे, मीन जो लैंड एरिया दिया जाता था किसी के कंट्रोल में तो वो कितने टाइप से थे। तो पहला जो टाइप था उसको जागीर तनख्वाह कहते थे। तो ये तनख्वाह मीन्स क्या हो जाता है, पेमेंट। तो हमें इस टाइप से याद रखना है। Instead of cash salaries, noble man were given rights over revenue from stipulated land. कुछ एक पर्टिकुलर एरिया जो है उसका कंट्रोल दे दिया जाता था नोबल मैन को, मीन्स जो लोग काम कर रहे हैं मुगल एम्पायर के अंदर या फिर वो लोग जो मुगल एम्पायर से किसी न किसी तरीके से कनेक्टेड है उन लोग को दिया जाता था एंड बोला जाता था कि यहाँ से जो रेवेन्यू कलेक्ट होगा उसी से आप अपनी सैलरी निकालो। सो इसको कहते थे जागीर तनख्वाह। फिर दूसरा एक आता है जागीर, वो होता है इनाम जागीर। तो इनाम जागीर जो है वो रिलीजियस लीडर्स को दिया जाता था चैरिटी के रूप में। Then वतन जागीर, तो वतन जागीर जो है it was a type of limited sovereignty over few village cities. Person holding Watan Jagir was not expected to provide any service to the state. जो वतन जागीर जो कैरी करते थे उनके हाथ में कुछ विलेज या सिटीज़ जो हैं वो पूरी तरीके से कंट्रोल में दे दिया जाता था। Then मशरूत जागीर, तो मशरूत जागीर हमने पिछले वाले वीडियोस में देखा था कि ये जो है टेम्परेरी बेसिस पे जब zat rank इंक्रीज कर दी जाती थी, मीन zat rank में टेम्परेरी बेसिस के लिए प्रमोशन दिया जाता था, तो वो किस तरीके से दिया जाता था, तो मशरूत जागीर जो है उस मनसबदार को दिया जाता था। तो jagir given to an individual on certain conditions called mashrut jagir. It was mainly to give a person having higher rank. And ये मशरूत जागीर जो था वो सिर्फ उन लोगों को मिलता था जो हायर रैंक होल्डर थे। Because of the Jagirs were transferred every 3 to 4 years, so the Mansabdars did not make any attempt to improve the infrastructure such as road and irrigation canals. तो ये जो जागीर था, जो लैंड था, वो वहाँ का कंट्रोल जो है हर 3 से 4 साल के बाद किसी और के हाथ में दिया जाता था। मीन्स मनसबदार जो थे वो चेंज होते रहते थे। तो इसकी वजह से क्या हुआ कि जो मनसबदार वहाँ पे पोस्ट, मतलब जिस मनसबदार को वहाँ का कंट्रोल दिया गया वो मनसबदार उतना ज़्यादा ध्यान नहीं देता था वहाँ के इंफ्रास्ट्रक्चर के डेवलपमेंट में, इरिगेशन सिस्टम को डेवलप करने में या फिर रोड एंड कैनल्स बनाने में वो बिल्कुल ध्यान नहीं देता था, क्योंकि उसको लगता था यार अभी तो मैं 3-4 साल यहाँ हूँ, उसके बाद तो मेरे को कहीं और ही ट्रांसफ़र जाना है, कोई और जागीर मेरे कंट्रोल में आ जाएगी, तो मैं क्यों करूँ यहाँ पे डेवलपमेंट। तो इस तरीके से क्या हुआ, उस एरिए का भी डेवलपमेंट जो है कम होने लगा। तो एरिए का डेवलपमेंट अगर कम हो रहा है तो पब्लिक तो भाई असंतुष्ट रहेगी। तो ये भी एक कारण बनता है, इस तरीके से ये कारण बनता है मुगल एम्पायर के डिक्लाइन का। फिर देखते हैं जागीरदारी सिस्टम के अंदर क्या क्या प्रॉब्लम थी। तो जो कलेक्शन था रेवेन्यू का वो उसी हिसाब से करना था जैसा सेंट्रल गवर्नमेंट ने बोला है। यानी मुगल एम्पायर के कोर्ट से जो बोला गया है, जो आदेश दिया गया है, उसी अनुसार जो है रेवेन्यू कलेक्ट करना था। आप उससे ज़्यादा भी नहीं कर सकते हो, उससे कम भी नहीं कर सकते हो। मीन्स किसी चीज़ पे बोल दिया कि इतने परसेंट टैक्स है तो उतना ही परसेंट आप ले सकते हो। आप ये नहीं बोल सकते हो नहीं इस एरिया में जो है रेवेन्यू कलेक्शन कम हो रहा है तो इस चीज़ पर मैं बढ़ा रहा हूँ। जो मनसबदार था वो ऐसा नहीं कर सकता था, यानी जो जागीरदार था वो ऐसा नहीं कर सकता था। There was a difference between estimated and actual revenue. हमने देखा कि जो एस्टिमेटेड रेवेन्यू बताया जाता था और जो एक्चुअल रेवेन्यू कलेक्ट होता था उसके अंदर डिफरेंस आ जाते थे, एंड जो डिफरेंस आ जाते थे उसके वजह से लोगों ने सैनिक और घोड़े जो हैं कम रखना शुरू कर दिए, एंड इस तरीके से करप्शन स्टार्ट हो जाता है। जो रबी एंड खरीफ क्रॉप जो निकलते थे उन सबको एक ही तराजू में तोला जाता था, मीन्स दोनों का रेट जो है सेम होता था। मतलब हम अगर मोटा मोटी एग्जांपल ले तो हम कह सकते हैं अगर गेहूं और चावल अगर उग रहे हैं तो दोनों को सेम रेट पे जो है वो बोला जाता था कि इसके ऊपर रेवेन्यू जो है सेम रेट से कलेक्ट किया जाएगा। एंड मिड सीजन में जब जो जागीरदार थे उनका जब ट्रांसफ़र हो जाता था तो पता नहीं चलता था कि कौन यहाँ से वो जो रेवेन्यू है वो कौन कलेक्ट करेगा। फॉर एग्जांपल फसल लगी अभी एंड उस समय कोई और मनसबदार था, कोई और जागीरदार था, उस लैंड का हेड जो है कोई किसी और को बना के रखा गया था। बट जब फसल पक के रेडी हुई उस समय तक मनसबदार जो है वहाँ का चेंज हो जाता है। तो ये जब चेंज हो गया तो बताओ भाई ये जो रेवेन्यू कलेक्शन है वो कौन करेगा, नया वाला करेगा या पुराना वाला करेगा। तो इन चीज़ों की वजह से भी बहुत सारे जो हैं डिस्प्यूट क्रिएट होते हैं। तो इस तरीके से हम एनालाइज कर सकते हैं कि जागीरदारी सिस्टम और मंसबदारी सिस्टम जो है किस तरीके से मुग़ल जो एम्पायर था उसके पतन का कारण बने। ये हम अगर ओवरऑल देखें तो ये एक बहुत बड़ा डिस्प्यूट का कारण हो गया था, जिसकी वजह से मुग़ल एम्पायर के अंडर में जो लोग काम कर रहे थे उनके बीच में कंपटीशन चालू हो गया एंड उस कंपटीशन की वजह से मुग़ल एम्पायर जो है वो वीक पड़ता गया। तो आज की वीडियो में इतना ही, देखते हैं हम, मिलते हैं हम अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Till then take care, bye bye, thank you.